Hi guys, so how to install Ubuntu on virtual box. सबसे पहले हम ubuntu टाइप करते हैं गूगल क्रोम पर और उसके बाद हम क्लिक करते हैं ubuntu की वेबसाइट पर और डाउनलोड वाले फोल्डर पर जाएंगे, डाउनलोड वाले ऑप्शन पे जाएंगे और उसको गेट ubuntu डेस्कटॉप करेंगे। जैसे ही हम करते हैं यहाँ पर हमारा ये वर्जन आ जाएगा। ये 22 वर्जन है और यहाँ पर एक 23 वर्जन भी है, लेकिन ये हमारा एल टी एस वर्जन है, तो हम एल टी एस वर्जन को यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। जैसे ही हम डाउनलोड करते हैं डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन यह 4.7 जी बी की फ़ाइल है और यह डाउनलोड होने में टाइम लेगी, इसलिए हमने ये पहले से डाउनलोड कर ला की है फ़ाइल। हम उस फाइल को ओपन करते हैं और उसी को इंस्टॉल करते हैं। अभी के लिए हम इसे कैंसिल कर देते हैं। ठीक है, आप यहाँ से डाउनलोड करते हैं, लेकिन ये डाउनलोड होने में टाइम लेगी। ठीक है, डेस्कटॉप पे जाएंगे, virtual box पर क्लिक करेंगे। जैसे ही ये virtual box ओपन होता है हम ubuntu इंस्टॉल करना शुरू कर देंगे। तो हमारा virtual box ओपन हो गया है। अब हम न्यू पे जाएंगे और यहाँ पर ubuntu टाइप करेंगे। जैसे ही यहाँ ubuntu टाइप करते हैं नेम में, ये माइक्रोसॉफ्ट विंडोज शो कर रहा है। यहाँ, यहाँ बाय डिफ़ॉल्ट linux शो करना शुरू कर देगा ubuntu. ठीक है, linux शो कर देगा यहाँ पर। और हम क्या करेंगे यहाँ से, अब हम आईएसओ फाइल जो हमने डाउनलोड फोल्डर में रख रखी है उसको ले लेते हैं। ये आईएसओ फाइल ले लेंगे हम। जैसे ही आईएसओ लेते हैं हम इस पर फिनिश पर क्लिक करते हैं। ठीक है, किसी के में नेक्स्ट ऑप्शन शो करेगा तो आप नेक्स्ट नेक्स्ट करके अपने इसमें हार्ड डिस्क और वो रैम वगैरह सेट करके डाउनलोड इंस्टॉल कर सकते हैं। ठीक है, हम फिनिश पर क्लिक करते हैं अभी के लिए। कान ओवरराइट, ठीक है, ये ओवरराइट का ऑप्शन शो कर रहा है। तो हम क्या करते हैं यहाँ पर, ये हमने पहले डाउनलोड कर रखा है इसलिए ये ओवरराइट का ऑप्शन शो कर रहा है। ये हम इसको डिलीट कर देते हैं यहाँ से, जिससे ये हमारा ओवरराइट ऑप्शन शो ना करे। ओपन न्यू विंडो पर क्लिक करके ये डिलीट कर दिया। ठीक है, अब ये हमारा ओवरराइट शो नहीं करेगा। हम फिनिश पर क्लिक करते हैं और ये इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा।
तो ये इंस्टॉल होने में थोड़ा सा टाइम लेगा और थोड़ा ज़्यादा टाइम लेगा ये, तो आप इसको स्टेप बाय स्टेप करके इंस्टॉल कर सकते हैं। ठीक है, अब ये ubuntu इंस्टॉल हो रहा है, आप देख सकते हैं कुछ ही देर में ये इंस्टॉल हो जाएगा। तो अब ये इंस्टॉल हो चुका है। अब हमको इसको लॉगिन करना है और फिर इसको देखना है। इसका by default password I think change me होगा। जो हम शुरू में पासवर्ड सेट करते हैं वही पासवर्ड होता है, change C H A N G E change me, और फिर एंटर कर देते हैं। जैसे ही एंटर करते हैं ये लॉगिन हो जाएगा। तो अब इसका यूजर इंटरफेस आ चुका है। तो हमारा ये ubuntu इंस्टॉल हो चुका है। अब हम हाँ इस पर कोई भी काम कर सकते हैं, क्रोम खोल सकते, मोजिला खोल सकते हैं और ये सारे फीचर्स हैं। बाकी आपको कोई भी फीचर्स इंस्टॉल करने हैं उन फीचरों को आप इंस्टॉल कर सकते हैं, वो हम आपको आगे बताएंगे। ठीक है, आपको लेकिन एक चीज़ याद रखना है, अगर आप ubuntu इंस्टॉल कर रहे हो तो आपके सिस्टम का कॉन्फ़िगरेशन अच्छा होना चाहिए। अगर सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन लो है तो मेरी गाइडेंस के हिसाब से आपको ubuntu इंस्टॉल करना ट्राई नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसकी स्पीड सिस्टम की स्लो हो जाती है। So thank you guys watching this video.